पिछले एपिसोड की एंडिंग में हमें दिखाया गया था कि उन्हों को एक्सयू कॉस्मेटिक्स की मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री में रैबिट्स मिल गए, जिससे क्लियर हो जाता है कि एक्सयू कॉस्मेटिक्स अपने प्रोडक्ट्स में एनिमल टेस्टिंग करते हैं और एनिमल प्रोडक्ट्स भी यूज़ करते हैं। उन्होंने इस सिचुएशन के वजह से बहुत डिस्टर्ब हो जाता है। वो इस पूरी रूम की वीडियो रिकॉर्डिंग करता है और ऑफ़िस जाकर नाउन को दिखाता है। नाउन सारे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ खुद को सेंड करती है और बाद में उन्हों के फ़ोन से ये पूरा डेटा डिलीट कर देती है। उन्होंने उनको कहता है कि हम एक्सयू कॉस्मेटिक्स को सपोर्ट नहीं कर सकते, वो इन मासूम जानवरों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो नाउन उन्हों का फ़ोन अपने पैरों से कुचलते हुए कहती है कि अब इस बारे में किसी और को पता नहीं चलना चाहिए, क्योंकि एक्सयू कॉस्मेटिक्स ने हमें बहुत सारे पैसे दिए हैं उनकी मार्केटिंग करने के लिए। हमारी और उनकी डील बन चुकी है। वैसे भी वो इतना कुछ बुरा तो नहीं कर रहे हैं, उन्होंने सिर्फ़ रैबिट को ही तो मस्कारा लगाया है। उन्हों कहता है कि बात सिर्फ़ रैबिट पे मस्कारा लगाने की नहीं है, बात सिर्फ़ एनिमल टेस्टिंग की नहीं है। उनके प्रोडक्ट्स में एनिमल ऑयल्स भी पाए गए हैं, जिससे इंसानों को भी हानि हो सकती है। अगर कल को ये बात दुनिया के सामने आ गई तो तुम क्या करोगी? अगर तुम कुछ नहीं करना चाहती इस बारे में तो ठीक है, मैं खुद इस प्रॉब्लम को अपने तरीके से हैंडल कर लूँगा। नाउन उन्हों को धमकाती है कि अगर तुम मेरे खिलाफ गए और तुमने अगर मेरी डील को बिगाड़ दिया तो मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी। मैं मेरे प्रोजेक्ट्स के लिए मेरी आत्मा भी बेचने के लिए तैयार हूँ, इसलिए तुम समझ जाओ कि तुम किससे पंगा ले रहे हो और अपने काम से काम रखो। नाउन उन्हों को अपने ऑफ़िस से जाने के लिए कहती है और बाद में नाउन का सिर अचानक से दुखने लगता है, उसे चक्कर आने लगते हैं और उसके कानों में बेल की आवाज़ आती है। यहाँ उन्होंने नाराज़ होकर एक टेंपल में जाता है और इस टेंपल में जो बेल लगाई होती है, ये वही बेल होती है जिसकी आवाज़, जिसकी यादें नाउन के सामने आ रही थी। इसका मतलब इस टेंपल से दोनों उन्हों और नाउन का कोई तो कनेक्शन ज़रूर है। एनीवेज, नाउन थोड़ी देर सोचने के बाद एक्सयू कॉस्मेटिक्स के सीईओ से मिलने जाती है और उसे रैबिट्स की फ़ोटोज़ और वीडियोस दिखाते हुए पूछती है कि क्या मुझे तुम्हारे कंपनी के बारे में और कुछ पता होना चाहिए? सीईओ बेशर्मों की तरह कहता है कि अरे ये वीडियोस और फ़ोटोज़ तो मेरी ही फैक्ट्री के है, मुझे मेरी फैक्ट्री की सिक्योरिटी बढ़ानी चाहिए, पर वैसे मेरी फैक्ट्री में और कुछ छुपाने लायक तो है ही नहीं। इन वीडियोस और फ़ोटोज़ से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने तुम्हें मेरे कंपनी की सच्चाई को छुपाने का काम दिया है, मैंने इसके लिए तुम्हें पैसे दिए हैं। तुमने ही कहा था ना कि लोगों को उल्लू बनाना आसान है, तो अब तुम काम पे लग जाओ और लोगों की आँखों में मेरे कंपनी की इमेज अच्छी ही रखो। नाउन कहती है कि आजकल लोगों को उल्लू बनाना आसान नहीं है। कल को अगर तुम्हारी फैक्ट्री के बारे में किसी को पता चल गया तो तुम्हारे वजह से मुझे भी नुकसान हो सकता है, इसलिए तुम्हें मुझे डील में और पैसे देने होंगे। और सीईओ हंड्रेड मिलियन डॉलर्स देने के लिए राज़ी हो जाता है इस शर्त पर कि एक्सयू कॉस्मेटिक्स का राज राज ही रहे। यहाँ उन्होंने नाउन के मतलबी चालों से तंग आकर वापस एक्सयू कॉस्मेटिक्स की मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री में जाता है ताकि वो सच्चाई को दुनिया के सामने ला सके और वहाँ काम करने वाले लोग उसे रोकने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन उन्होंने उनकी एक भी बात नहीं मानता। वो उस रूम का दरवाज़ा खोलता है जहाँ उसने रैबिट्स को देखा था, लेकिन इस कमरे को पूरी तरह से चेंज कर दिया गया होता है।
अब यहाँ कोई रैबिट्स नहीं होते, यहाँ कोई भी एनिमल टेस्टिंग का प्रूफ नहीं होता, सारे एविडेंसेस को सफाई से मिटाया गया होता है। फैक्ट्री में काम करने वाला इंसान उन्हों को कहता है कि देखो, मैंने तुम्हें कहा था ना कि हम कुछ छुपा नहीं रहे हैं, एक्सयू कॉस्मेटिक्स अच्छी तरह से काम करता है, इसलिए अब हमारा स्टोर खोलने के लिए हमें शू फैक्ट्री के बिल्डिंग में परमिशन मिल गई है। उस बिल्डिंग के ओनर के साथ एक्सयू कॉस्मेटिक्स ने डील की है और ये बात सुनते ही उन्हों के होश उठ जाते हैं। अगर शू फैक्ट्री की बिल्डिंग एक्सयू कॉस्मेटिक्स को मिल गई तो उन जूते बनाने वालों का क्या होगा, वो क्या करेंगे? यहाँ पर फिर हमें दिखाया जाता है कि एक्सयू कॉस्मेटिक्स ने शू फैक्ट्री के बिल्डिंग ओनर से डील तो बनाई है और जो प्रोटेस्ट करने वाले कामगार थे उन्हें सोंगसू मार्केटिंग एजेंसी ने कुछ पैसे दे दिए और उनसे अग्रीमेंट साइन करवाई कि आज के बाद वो कभी प्रोटेस्ट नहीं करेंगे। सारे कामगारों ने दबाव में आकर पैसे ले लिए होते हैं और अग्रीमेंट पे साइन की होती है, लेकिन उनमें से एक कामगार पीछे हटने के लिए तैयार नहीं होता क्योंकि उसके लिए जूते बनाना ही सब कुछ होता है, उसके लिए जूते बनाना जिंदगी है, उसका अभिमान है। यहाँ यूमी नाउन को बताती है कि उसने सारे जूते फैक्ट्री में काम करने वाले लोगों को पैसे दिए हैं और उन्होंने प्रॉमिस किया है कि अब से वो प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, लेकिन उनमें से सिर्फ एक इंसान पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। जो कामगार अभी भी प्रोटेस्ट कर रहा होता है उसकी बेटी का फेसबुक प्रोफाइल नाउन देख रही होती है और उसके बेटी ने अपने स्टेटस पे लिखा होता है, पापा आई मिस यू, आप प्लीज वापस आ जाओ। नाउन यूमी को कहती है कि तुमसे एक भी काम ठीक से नहीं होता, अगर वो आदमी तुम्हारी बात नहीं सुन रहा है, अगर वो तुमसे पैसे लेने के लिए तैयार नहीं है तो तुम उसके करीबी लोगों को यूज करके उसे ब्लैकमेल करो। और नाउन वहां से चली जाती है। नाम नाउन और यूमी की बातें चुपके से सुन रहा होता है और जब नाउन वहां से चली जाती है, नाम यूमी को कहता है कि तुमने और नाउन ने कंपनी साथ में ही ज्वाइन की थी, लेकिन देखो नाउन तुम्हें कैसे हमेशा नीचा दिखाती है, वो तुम्हें अपने सर्वेंट की तरह ट्रीट करती है, तुम जरा उससे संभाल के ही रहो। यहाँ नाउन शू फैक्ट्री बिल्डिंग के सामने आ जाती है जहाँ आदमी अभी भी प्रोटेस्ट कर रहा होता है कि मेरे जूतों का बिजनेस बंद नहीं होगा। नाउन उसे कहती है कि तुम्हारी बेटी अपने फेसबुक प्रोफाइल पे लिख रही है कि वो तुम्हें मिस करती है और तुम यहाँ अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, लो ये पैसे अपने पास रख लो और अपनी फैमिली को जाकर खुश रखो। अपनी बेटी और फैमिली के बारे में सुनकर आदमी ट्रिगर हो जाता है और चिल्लाता है कि तुम कौन होती हो मेरी फैमिली के बारे में बात करने वाली। और आदमी नाउन को चाकू दिखाता है, लेकिन उनके बीच में उन्हों आ जाता है और चाकू उन्हों के सिर को लग जाता है। आदमी डर के वहां से भाग जाता है क्योंकि वो सच में किसी को चाकू नहीं मारना चाहता था और नाउन स्माइल करती है क्योंकि अब उसका पूरा प्लान सक्सेसफुल हो चुका है। वो उन्हों को कहती है कॉन्ग्रेचुलेशंस, तुम्हारे वजह से इन कामगारों को पैसे मिल गए और अब शांति से मैं भी अपना प्रोजेक्ट कर पाऊंगी। यहाँ पर फिर हमें दिखाया जाता है कि जब एक्सयू कॉस्मेटिक्स के सीईओ ने शू फैक्ट्री के बिल्डिंग को चुना अपना नया स्टोर बनाने के लिए, उस वक्त नाउन को पता था कि कामगार प्रोटेस्ट करेंगे और उसे ये भी पता था कि कामगारों को शांत करने का तरीका सिर्फ पैसा ही है। एक्सयू कॉस्मेटिक्स का सीईओ ऑब्वियसली इन कामगारों को पैसे देने के लिए तैयार नहीं था, पर जब उन्हों को एविडेंस मिल गया कि एक्सयू कॉस्मेटिक्स की फैक्ट्री में एनिमल टेस्टिंग होती है, तो इसी प्रूफ से नाउन ने एक्सयू कॉस्मेटिक्स के सीईओ को ब्लैकमेल किया, उससे 100 मिलियन डॉलर्स लिए और वही पैसे उसने कामगारों के बीच में बांट दिए, जिससे सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। उन्होंने नाउन को पूछता है कि तुमने कामगारों की प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दी, लेकिन उन मासूम जानवरों का क्या जिन पे एक्सयू कॉस्मेटिक्स टेस्टिंग करती है, जिन्हें एक्सयू कॉस्मेटिक्स ऑयल बनाने में यूज़ करती है। नाउन शातिर तरीके से जवाब देते हुए कहती है कि कौन सी एनिमल टेस्टिंग, कौन सा ऑयल, ऐसा तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि एक्सयू कॉस्मेटिक्स एक वीगन और इको फ्रेंडली ब्रांड है और नाउन का ये खुदगर्ज और शैतानी रूप देखकर उन्हों के होश उठ जाते हैं। ये सीन देखकर हम समझ जाते हैं कि नाउन किसी भी हद तक जा सकती है अपने फ़ायदे के लिए और यहाँ पर एपिसोड तीन खत्म हो जाता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.